आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे वाजवान स्टाइल tabak maaz कैसे बना सकते हैं। ये पूरा हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक रेसिपी है और आपको लगेगा आप वाजवान का ही tabak maaz खा रहे हैं। ये रेसिपी हमने उर्दू में बनाई है, ख़ास तौर पे अपने व्यूवर्स के रिक्वेस्ट में। इससे पहले ये इंग्लिश में अपलोड थी। आप ज़रूर एंड तक देखिएगा और ट्राई कीजिएगा और फिर फीडबैक सेंड कीजिएगा इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे हमारे। I am sure आपको बहुत पसंद आएगी और ईद पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ हमने इंग्रेडिएंट्स में वन होल lamb rib लिया है, जो रिब्स है वो ली हैं। तो इसमें से तीन बनेंगे tabak maaz, इस तरीके से हम काटेंगे, लेकिन काटना होता है बॉईल करने के बाद और अलॉन्ग the bone ही काटना है। ये देखिए इस तरीके से आप नहीं काटेंगे, बोन के साथ में ही, बोन के ऑपोजिट काटना है आपको इस तरीके से। वो मैं आपको दिखा दूंगी काटने के टाइम। बाकी स्पाइसेस है जिंजर पाउडर या शौंठ, टर्मरिक पाउडर लेदर, ग्रीन कार्डमम निचोल, क्लोव्स रंग, फिर लिया हमने सॉल्ट, नून, गार्लिक का पेस्ट दगित रुहन, ब्लैक कार्डमम बुडोल हमने लिया यहाँ पे घी। आप डालडा घी ले सकते हैं, कोई भी देसी घी ले सकते हैं। तो मोस्टली ये घी में ही फ्राई होती है वाजवान में, बट अगर आपको पसंद ना हो तो आप मस्टर्ड ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। खुसूसन इस मस्टर्ड ऑयल में आपको घी जैसा फ्लेवर ही आएगा, मगर ऑब्वियसली स्मोक निकाल के आप यूज़ करेंगे इसको, तो आप घी या मस्टर्ड ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे जो रिब्स हैं वो पानी में, एक पैन में। पानी इतना होना चाहिए कि वो कवर करना चाहिए रिब्स को कम्प्लीटली ऊपर तक। फिर डाल देंगे आप इसमें नमक एक छोटी चम्मच तक। साथ में आप ऐड कर देंगे इसमें गार्लिक का पेस्ट, या अगर आपके पास गार्लिक है सीधे वो गार्लिक पेस्ट हमने एक छोटी चम्मच डाला है। अगर आपके पास नॉर्मल गार्लिक है रूहन आप वो डाल सकते हैं। तो आप इसको लिड से कवर करके आप बॉईल करेंगे तकरीबन पंद्रह मिनट तक। तो ये देख सकते हैं आप, ये बॉयल हो रहा है पंद्रह मिनट तक। अब इसको आप निकालेंगे और वॉश करेंगे tabak maaz की रिब्स को, और जो मट स्टॉक निकला है इसका रस वो रखेंगे यूज़ करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके आपको नहीं इसको तोड़ना है, इनको इस ऐसे बिल्कुल भी नहीं, ऐसे तोड़ना होता है। तो ये तीन बन जाएंगी, एक रिब हमेशा तीन tabak maaz देती है। तो मैं आपको तोड़ना दिखाऊंगी। आपको इस पहले थोड़ा सा आप इसको फ्लैट करेंगे ऊपर और फिर आप इसको तोड़ेंगे, जैसे मैं दिखा चुकी हूँ आपको इस, इस तरीके से। ये देख सकते हैं आप, मैंने अब ये तोड़ के रख दिए हैं। यहाँ पे तीन रिब्स बन चुकी हैं इसमें से अब तीन tabak maaz। तो ये देखिए बोन्स रहती हैं इसमें छोटी छोटी, इसलिए हमेशा साथ। तो अब हम इनको पहले डालेंगे इसी सेम स्टॉक में जो हमने स्ट्रेन किया था, जिसमें ये पहले थी। इसमें डाल देंगे दो बड़ी इलायची ज़बुडोल, आठ छोटी इलायची निचोल, सात आठ लौंग रौंग, टर्मरिक एक छोटी चम्मच लेदर। फिर डाल देंगे जिंजर पाउडर या शौंठ आधी छोटी चम्मच, गार्लिक का पेस्ट आप डाल देंगे आधी छोटी चम्मच। नमक डाल देंगे आधी छोटी चम्मच या टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आप खाते हैं। पहले आप स्टॉक का टेस्ट कीजिएगा चेक, फिर लिड से कवर करके आपको इसको इतना कुक करना है कि ये नाइन्टी परसेंट तक कुक हो जानी चाहिए। वो डिपेंड करता है बीस मिनट लगे, तीस मिनट लगे। तो ये देखिए मैं आपको दिखाऊंगी ये सॉफ्ट हो चुकी है। ये प्रोसेस आप प्रेशर कुकर में भी कर सकते हैं, मगर थोड़ा केयरफुल रहना है ताकि ये टूट ना जाए, इसलिए बेटर है पैन में ही आप कर लें। लेकिन अगर बहुत जल्दी है तो ये वाला स्टेप आप प्रेशर कुकर में भी कर सकते हैं, बट ऑब्वियसली वाजवान में प्रेशर कुकर में नहीं होता है, सीधे इसी तरीके से होता है पैन में। अब हम निकाल के इनको फ्राई करेंगे। पहले आपको बर्नर की फ्लेम पूरी हाई रखनी है ताकि ये तेल या घी जो भी आप ले रहे हैं वो पूरा गर्म हो, फिर आपको सिम कर देना है। याद रखिए ये हमेशा आपको सिम लो हीट पे ही फ्राई करना है, अदरवाइज़ आप इसको हाइट पे फ्राई कर देंगे ये जल्दी क्रिस्पी बन जाएंगी और अंदर से बिल्कुल भी तैयार नहीं होंगी। सो आपको मेक श्योर करना है कि पहले तो फ्लेम हाई हो ताकि तेल या घी जो भी आपके पास है वो पूरा गर्म हो, बाद में आप सिम पे इसको फ्राई करें जब तक ये दोनों साइड से कम्प्लीटली फ्राई हो जाए, क्रिस्पी हो जाए, जैसा आप चाहते हो उतना। देखिए मैं फ्लिप कर चुकी हूँ इनको। आप इनको इस तरीके से उठा के भी तेल फेंक सकते हैं ऊपर। वाजवान में मोस्टली तेल ही ऊपर फिर से स्प्रिंकल किया जाता है ताकि बोथ वेज में ये फ्राई होते रहें, but make sure you don't burn yourself. So ये देखिए इसमें हम तेल डाल रहे हैं ऊपर से भी और ये सब फ्राई हो रहे हैं दोनों तरीके से। तो जो ये रिब्स है tabak maaz ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं how lustrous they look. तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनेंगी आपको। I am sure आपका फीडबैक बहुत अच्छा होगा, तो हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा।